हेलो दोस्तों, SiyaRam classes indore में आपका स्वागत है। दोस्तों, एमपी की हमारी सीरीज़ में हमने रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एमपी बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, है ना। अब हम डिवीजन्स ऑफ एमपी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि एमपी के डिवीजन्स कौन-कौन से हैं, जो संभाग जिन्हें हिंदी में बोलते हैं, है ना। मैं आपको पहली वाली वीडियोस में बता चुका हूँ कि संभाग में बहुत सारे ज़िले होते हैं, है ना। मतलब एक संभाग में कुछ ज़िले होते हैं और उन ज़िलों से मिलकर एक संभाग बनता है, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे कि एमपी में कितने संभाग हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो एमपी में कुल 10 संभाग हैं। कितने संभाग हैं? 10 संभाग। इसके पहले वाली जो रीऑर्गेनाइजेशन की वीडियो थी उसमें हमने पढ़ा था कि जो टेंथ संभाग है वो है शहडोल, शहडोल डिवीज़न है टेंथ, और वो अभी तक लेटेस्ट में वही बना है, है ना। अब सबसे पहले मैं आपको एक ओवरव्यू देता हूँ मैप के जरिए, ठीक है। आप इस मैप को जरूर देखते जाएं जैसे जैसे हम ये वीडियो में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये वाला जो पूरा एरिया है ये कौन सा संभाग है? उज्जैन संभाग, ठीक है। मतलब इस वाले में जितने भी जिले हैं वो पूरे मिलकर क्या बना रहे हैं? उज्जैन डिवीज़न को। ऐसे ये जो एरिया है ये भोपाल डिवीज़न का है, ये इंदौर, नर्मदापुरम, ठीक है, जबलपुर, शहडोल, रीवा, सागर, ग्वालियर, चंबल, ये पूरे मैप के थ्रू मैंने आपको दिखाए हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि जबलपुर डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो जो ये जबलपुर डिवीज़न है ये वाला है ना, ये 8 डिस्ट्रिक्ट से मिलके बना है। कितने डिस्ट्रिक्ट से? 8 डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। उनके नाम देख लेते हैं। तो पहला है जबलपुर, कटनी, डिंडोरी, नरसिंहपुर, मंडला, बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा। इसका मतलब आपको ये सभी ज़िले याद करके रखने हैं ना दोस्तों। ये जो 10 के 10 हम यहाँ पे डिवीजन्स देखेंगे, इन सभी डिवीजन्स के पूरे ज़िले आपको याद होने चाहिए और इनसे रिलेटेड जितने भी ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनसे रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स भी हम आगे पढ़ेंगे, है ना। तो सबसे पहले ये देखना, जबलपुर डिवीज़न में 8 डिस्ट्रिक्ट हैं, उनके नाम हमने देख लिए। इनको आप कोई भी ट्रिक अपने मन से कोई भी ट्रिक बना के याद कर सकते हैं, है ना। अब इंदौर डिवीज़न पे आते हैं। इंदौर डिवीज़न कौन सा है? ये वाला, ये जो मैंने पोर्शन बनाया है ये I hope आपको दिख रहा होगा, इंदौर डिवीज़न है। इसमें भी 8 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। कितने? 8 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। उनके नाम देख लेते हैं। पहला इंदौर, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर। ये पूरे डिस्ट्रिक्ट कहाँ आते हैं? इंदौर डिवीजन्स में, इंदौर डिवीज़न में। I hope आपको ये चीज़ क्लियर होगी, है ना। उज्जैन डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? उज्जैन, ये जो उज्जैन डिवीज़न है इसमें 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। कितने? 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब 7 डिस्ट्रिक्ट्स कौन से हैं ये देखते हैं। तो पहला है उज्जैन, देवास, नीमच, रतलाम, मंदसौर, शाजापुर, आगरमालवा। दोस्तों आपसे एक बहुत एक विनती है मेरी कि अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो साथ में एमपी का मैप लेके बैठे हैं, है ना। जो डिस्ट्रिक्ट वाला मैप होता है एमपी का वो लेके बैठे हैं आप, उससे आपको ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी, ठीक है। क्योंकि डिवीज़न का तो मैंने मैप यहाँ बना दिया, लेकिन अगर मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे मैप बनाता तो बहुत ज़्यादा हेड, वो ज़्यादा प्रोसेस लंबा हो जाता वीडियो, है ना।
अब देखिए सागर डिवीज़न में कौन कौन से हैं? सागर डिवीज़न में सागर, पन्ना, दमोह, टीकमगढ़, छतरपुर, निवारी, ठीक है। निवारी अभी हाल ही में सबसे नया डिस्ट्रिक्ट बना है टीकमगढ़ से अलग होके इस वाले पॉइंट पे, इस वाले पॉइंट पे, है ना, आप मैप में देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब चंबल डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? तो चंबल, ये जो मैंने ऊपर की तरफ देखिए चंबल डिवीज़न बनाया है, इसमें मात्र तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। कितने? तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, भिंड, मुरैना, श्योपुर। आप मैप में जरूर देखिए दोस्तों, भिंड, मुरैना, श्योपुर कहाँ पर है मैप में, ठीक है। अब एक बात और बतानी है कि जितने भी ये डिवीजन्स का मैंने नाम लिया, इन सभी के कुछ मुख्यालय होते हैं, है ना, इन सभी का अपना एक मुख्यालय होता है, हेडक्वार्टर होते हैं, ठीक है। तो जैसे नॉर्मली क्या होता है कि जिस डिस्ट्रिक्ट के नाम पे जो डिवीज़न का नाम है वही डिस्ट्रिक्ट उसका मुख्यालय होता है। जैसे जबलपुर डिवीज़न का मुख्यालय कौन सा होगा? जबलपुर। इंदौर डिवीज़न का मुख्यालय कौन सा होगा? इंदौर। उज्जैन का उज्जैन होगा। सागर का सागर होगा मुख्यालय। लेकिन चंबल डिवीज़न, अब चंबल डिवीज़न कोई डिस्ट्रिक्ट के नाम पे तो है नहीं चंबल, है ना। चंबल के अंदर कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं? भिंड, मुरैना, श्योपुर। तो यहाँ पे जो हेडक्वार्टर है वो कौन सा है? मुरैना। दोस्तों इस चीज़ को बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा कि जो चंबल डिवीज़न है इसका हेडक्वार्टर कौन सा है? मुरैना, ठीक है। अब शहडोल डिवीज़न में भी तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं, कौन कौन से? शहडोल, उमरिया और अनूपपुर। और ऑब्वियस बात है यहाँ पे शहडोल के नाम पर ही शहडोल डिवीज़न रखा गया है, इसीलिए शहडोल क्या होगा, इसका मुख्यालय होगा शहडोल डिवीज़न का। तो दोस्तों एक बार आप पहले इन सभी इनको नोट कर लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों, तो अब आगे की ओर बढ़ते हैं, है ना। तो अभी तक हमने छः संभाग के बारे में जान लिया कि उनमें कौन-कौन से ज़िले होते हैं। अब देखते हैं जो हमारे सातवें नंबर का संभाग है वो है भोपाल। भोपाल डिवीज़न में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं टोटल? भोपाल डिवीज़न ये वाला है, ये वाला, और भोपाल हमारी राजधानी है, है ना। भोपाल डिवीज़न में कुल पाँच डिस्ट्रिक्ट्स हैं। कौन-कौन से? भोपाल, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, रायसेन। मतलब ये पांचों डिस्ट्रिक्ट मिलके बनाते हैं भोपाल संभाग। ऑब्वियस बात है इसका हेडक्वार्टर क्या होगा? भोपाल डिवीज़न है तो हेडक्वार्टर भी क्या होगा? भोपाल, ठीक है। ग्वालियर डिवीज़न में कितने संभाग, कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? पांच डिस्ट्रिक्ट्स हैं। भोपाल में भी पांच, ग्वालियर में भी पांच डिस्ट्रिक्ट्स हैं। ये है ग्वालियर वाला, ये है ग्वालियर संभाग, ठीक है। ग्वालियर में कौन कौन से हैं? ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना, ठीक है। ये सभी आपको अच्छे से याद होने चाहिए दोस्तों। मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूँ कि जितने भी ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कौन से संभाग में कौन सा डिस्ट्रिक्ट आता है, ये अच्छे से आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं रीवा जो हमारा संभाग है, ये है Rewa district, sorry division. Rewa division में चार डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। कौन कौन से? रीवा, सीधी, सिंगरौली, सतना।
अब ये ऑब्वियस बात है कि रीवा के नाम पर ही रीवा डिवीज़न रखा गया है, नाम रखा गया है, है ना। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कौन सा होगा? रीवा होगा इसका मुख्यालय, ठीक है। अब एक और हमारा संभाग आता है नर्मदापुरम। ये क्या है? नर्मदापुरम, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसमें मात्र तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, चंबल, शहडोल और नर्मदापुरम में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है। इसमें जो पहला आता है वो है होशंगाबाद, हरदा और बैतूल। अब दोस्तों अगेन हम देखेंगे कि नर्मदापुरम भी कोई डिस्ट्रिक्ट के नाम पे डिवीजन का नाम नहीं है, इसलिए इसका जो हेडक्वार्टर है वो कौन सा है? होशंगाबाद। और ये याद रखने वाली चीज़ है कि नर्मदापुरम का जो हेडक्वार्टर है वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? होशंगाबाद। I hope आपको ये दोस्तों समझ में आया होगा, है ना। अब इसको आप नोट कर लीजिए एक बार। तो दोस्तों अब हम कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जानेंगे जो डिवीजन से रिलेटेड है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी डिवीजन्स में जितने भी मैंने 10 के 10 डिवीजन्स आपको बताए, इन सभी डिवीजन्स में अगर हम लार्जेस्ट डिवीज़न देखें दो पैमाने पे, ठीक है, दो मेजर्स पे, कैसे? एरिया वाइज जो लार्जेस्ट डिवीज़न है वो कौन सा है? जबलपुर। कौन सा डिवीज़न है? जबलपुर डिवीज़न। हालांकि आपको इस वाले मैप में नहीं समझ में आ रहा होगा क्योंकि ये हैंडमेड मैप है, है ना, इसमें उतना एक्यूरेसी से नहीं बना है ये मैप, लेकिन एक्चुअल मैप में जब आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जबलपुर जो डिवीज़न है इसका एरिया सभी डिवीज़न से कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, मतलब सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और पॉपुलेशन वाइज अगर हम देखें तो पॉपुलेशन के मामले में जो इंदौर डिवीज़न है ये सबसे ज़्यादा है, ठीक है। मतलब इंदौर डिवीज़न में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है और जो जबलपुर डिवीज़न है इसका एरिया सभी डिवीजन्स में से सबसे बड़ा है, ठीक है। ये एक सिंपल सा फैक्ट आपको समझ में आ गया। अब हम स्मॉलेस्ट डिवीज़न की बात करें कि छोटे में क्या है, छोटा जो संभाग है वो कौन सा है। तो एरिया वाइज अगर हम देखें तो जो शहडोल संभाग है, कौन सा संभाग है? शहडोल संभाग, ये सबसे छोटा है। अगर आप एक्चुअल मैप में देखेंगे तो एरिया वाइज शहडोल संभाग सबसे छोटा है और पॉपुलेशन वाइज भी शहडोल संभाग सबसे छोटा है। मतलब सबसे कम पॉपुलेशन भी कौन से संभाग में है? शहडोल संभाग में या शहडोल डिवीज़न में। और एरिया में भी सबसे कम कौन सा संभाग है, मतलब सबसे कम एरिया किसके पास है? शहडोल डिवीज़न के पास। I hope आपको ये छोटे छोटे दो, दो फैक्ट्स थे ये अच्छे से क्लियर हुए होंगे, आप एक बार इनको नोट कर लीजिए। दोस्तों तो अब कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में बात करते हैं, है ना, जिलों के बारे में कुछ फैक्ट की बात करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है। तो एरिया वाइज अगर हम देखें तो सबसे बड़ा जिला है छिंदवाड़ा जिला। कौन सा? छिंदवाड़ा जिला। अब दोस्तों आपको कमेंट करके ये बताना है कि छिंदवाड़ा जिला कौन से डिवीज़न के अंदर आता है, है ना।
इसी वीडियो में हमने पढ़ चुके हैं ये बात, ठीक है। अब पॉपुलेशन वाइज सबसे बड़ा जिला कौन सा है? वो है इंदौर जिला। इसका मतलब छिंदवाड़ा के पास सबसे ज़्यादा एरिया है डिस्ट्रिक्ट्स में, है ना। और अगर डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे है? वो है इंदौर में। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, है ना। अब स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे कि सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो एरिया वाइज अगर हम देखें तो सबसे छोटा जिला है निवाड़ी जिला। कौन सा? निवाड़ी जिला। ये कहाँ पे आता है, कौन से संभाग में आता है, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। अब पॉपुलेशन वाइज भी देखें तो पॉपुलेशन वाइज भी निवाड़ी जिला सबसे छोटा है, मतलब सबसे कम पॉपुलेशन कौन से ज़िले में है, वो है निवाड़ी। और सबसे कम एरिया कौन से ज़िले के पास में है, वो है निवाड़ी। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कौन से ज़िले में है, वो है इंदौर। और सबसे ज़्यादा एरिया कौन से ज़िले के पास में है, वो है छिंदवाड़ा। तो पहले आप इन फैक्ट्स को नोट कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम ज़िलों के बारे में कुछ फैक्ट्स पढ़ेंगे। जैसे अभी हमने डिवीजन्स के बारे में ओवरव्यू लिया कि कौन सा ज़िला कौन से डिवीज़न में आता है, तो हम डिस्ट्रिक्ट्स मतलब ज़िलों के बारे में कुछ और फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले मैप में आप देखिए कि ये तो हमारा यूपी का मैप है प्यारा सा, है ना। यहाँ पे जो है ये जो बॉर्डर है, ये रेड रेड कलर से ये जो यहाँ से ऐसी मैंने बॉर्डर शो की है, यहाँ से यहाँ तक एमपी टच करता है यूपी स्टेट के साथ, ठीक है। और इस वाली बॉर्डर से इस वाली बॉर्डर तक किसके साथ, राजस्थान के साथ। सिमिलरली यहाँ पे किसके साथ टच करता है, ये बॉर्डर से ऐसे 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 गुजरात के साथ। यहाँ पे महाराष्ट्र के साथ ये वाली पूरी बॉर्डर महाराष्ट्र के साथ शेयर करता है, और ये वाली पूरी बॉर्डर छत्तीसगढ़ के साथ शेयर करता है। तो सबसे ज़्यादा जो ज़िले किसी स्टेट से लगते हैं तो वो है एमपी। एमपी से सॉरी यूपी, यूपी से एमपी के तेरह ज़िले अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ से ये वाली पूरी बॉर्डर ऐसे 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 देखी जाए तो यहाँ पे कितने ज़िले यूपी के साथ अपनी बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, तेरह ज़िले शेयर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक एमपी के कितने ज़िले छत्तीसगढ़ के साथ अपनी बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, छः ज़िले। सिमिलरली यहाँ पे नौ ज़िले, नौ डिस्ट्रिक्ट्स, यहाँ पे मात्र दो डिस्ट्रिक्ट्स, और राजस्थान के साथ यहाँ पे दस डिस्ट्रिक्ट्स, है ना। तो आइए एक एक करके इन जिलों के बारे में देखते हैं। तो ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो यूपी के साथ बॉर्डर शेयर कर रहे हैं वो कितने हैं, तेरह। कितने हैं वो ओवरऑल, तेरह, ठीक है। अब उनके आइए नाम जान लेते हैं। तो एक बार मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, एमपी का जो डिस्ट्रिक्ट वाला मैप होता है उसको अपने साथ लेके बैठें, ठीक है। तो पहला जो है वो भिंड, मुरैना, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवारी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सिंगरौली। ये तेरह डिस्ट्रिक्ट्स यूपी के साथ अप-, साथ अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, है ना। इन सभी को आप एक बार मैप में जरूर देखें।
ऐसे ही राजस्थान के साथ कितने डिस्ट्रिक्ट शेयर करते हैं? वो दस डिस्ट्रिक्ट शेयर करते हैं। कौन कौन से? मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, आगरमालवा, मंदसौर, नीमच, रतलाम, झाबुआ। इनको मैं फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं दोस्तों, आप मैप में ज़रूर देखें। अभी अपने साथ मैप लेके बैठें या तो कोई मैप डाउनलोड कर लें, है ना, उससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से महाराष्ट्र के साथ कितने डिस्ट्रिक्ट अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं? तो नौ डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। कौन कौन से? अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, है ना। महाराष्ट्र के साथ आपने देख लिए। तो ये तीन जिलों, सॉरी स्टेट्स के साथ हमने देख ली। बाकी के जो दो डिस्ट्रिक्ट हैं उनको हम देखेंगे, लेकिन पहले आप इन्हें नोट कर लीजिए। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं जो बाकी के दो स्टेट्स बचे थे उनसे कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर शेयर करते हैं, है ना। तो छत्तीसगढ़ के साथ दोस्तों, यहाँ पे मैंने लिखने पे गलती कर दी थी, मैंने छः लिख दिया था, लेकिन सात डिस्ट्रिक्ट जो हैं एमपी के वो छत्तीसगढ़ के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर करते हैं, ठीक है। छत्तीसगढ़ के साथ सात डिस्ट्रिक्ट अपनी बॉर्डर को शेयर करते हैं। कौन कौन सी? सिंगरौली, सीधी, शहडोल, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, अनूपपुर। I hope आपको ये चीज़ याद हो गई होगी, है ना। ये बहुत अच्छे से याद करने वाली चीज़ें हैं। किसी किसी बुक में छः डिस्ट्रिक्ट भी दिया होता है यहाँ पे कि छत्तीसगढ़ के साथ छः डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर शेयर करते हैं, लेकिन जो अपडेटेड एकदम एक्यूरेट डेटा है उसके अकॉर्डिंग सात डिस्ट्रिक्ट ही छत्तीसगढ़ के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा, है ना। अब जो ये गुजरात है, गुजरात इसके साथ सिर्फ और सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट ही अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, ठीक है। इंदौर डिवीज़न के दो डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर शेयर करते हैं। कौन कौन से? अलीराजपुर और झाबुआ। I hope दोस्तों आपको ये सभी चीज़ें समझ में आई होगी, तो एक बार इनको आप नोट कर लीजिए दोस्तों। तो अब हम कुछ और फैक्ट्स के बारे में जानने वाले हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा लाभकारी हैं या इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो अब ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स, ऐसे ज़िलों के बारे में जानेंगे जो दो राज्यों के साथ अपनी सीमा को शेयर करते हैं, अपनी जो बॉर्डर है उसको शेयर करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहले कि राजस्थान और यूपी के साथ कौन से ऐसे ज़िले हैं जो अपनी बॉर्डर को शेयर करते हैं। तो एक तो ऐसा ज़िला है शिवपुरी जो यहाँ पे आता है, ये जो गर्दन वाला हिस्सा है ना। फिर मैं आपको बता रहा हूँ ये जो मैप है ये डिवीज़न वाइज, वाइज मैप बना हुआ है, है ना। आप डिस्ट्रिक्ट वाइज मैप एमपी का लेके बैठे हैं साथ में। तो जो शिवपुरी है आप देख पा रहे होंगे कि ये जो है ये इसकी गर्दन वाला हिस्सा है शिवपुरी, है ना। तो नेक के इस साइड से ये राजस्थान से टच होता है और इस साइड से ये यूपी से टच होता है, तो ये शिवपुरी हो गया एक। और जो दूसरा जिला है वो है मुरैना। मुरैना यहाँ पे आता है, यहाँ कहीं पे, है ना।
यहाँ कहीं पे ये पूरा मुरैना आता है। तो यहाँ से क्या होता है, ये जो है ये राजस्थान से यहाँ पे बॉर्डर शेयर कर लेता है और यहाँ पे यूपी से बॉर्डर शेयर कर लेता है। I hope आपको समझ में आया होगा, है ना। आप जो अपने साथ जो जिले वाला मैप लेके बैठे हैं एमपी का, उससे एकदम क्लियर अंडरस्टैंडिंग आ रही होगी, ठीक है। अब देखते हैं गुजरात और महाराष्ट्र के साथ, ये तो अपन ने राजस्थान, राजस्थान और यूपी को देख लिया है ना। अब देखते हैं ये जो गुजरात है और महाराष्ट्र है, इसके साथ कौन सा जिला बॉर्डर शेयर करता है। तो यहाँ पे एक जिला पड़ता है इस तरीके से, यहाँ पे एक जिला बॉर्डर शेयर करता है, वो है अपना कौन सा, गुजरात और महाराष्ट्र का अलीराजपुर। अलीराजपुर जो है वो क्या करता है, गुजरात और महाराष्ट्र दोनों के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर करता है, ठीक है। अब इसी तरीके से देखेंगे कि गुजरात और राजस्थान में कौन सा एक ऐसा जिला है जो बॉर्डर शेयर करता है, तो एक जिला है झाबुआ। कौन सा, झाबुआ करके जिला है, झाबुआ जिला। ये क्या करता है, गुजरात और राजस्थान दोनों के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर करता है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। अब देखते हैं महाराष्ट्र, ये हो गया हमारा महाराष्ट्र और ये हो गया छत्तीसगढ़। महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में कौन सा ऐसा जिला है जो बॉर्डर शेयर करता है, तो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के साथ यहाँ पे है बालाघाट जिला। बालाघाट जिला जो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के साथ अपनी बॉर्डर को शेयर करता है, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर हम देखें कि छत्तीसगढ़ और यूपी के साथ कौन सा जिला है जो अपनी बॉर्डर शेयर करता है, तो यहाँ पे एक जिला आता है वो है सिंगरौली। और सिंगरौली के बारे में अगर आपको कोई भी फैक्ट मालूम है, है ना, कोई भी फैक्ट पता है, तो आप प्लीज़ उसको कमेंट करके बताइए, क्योंकि ये पेपर के दृष्टि से, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सिंगरौली जो जिला है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अक्सर इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हालांकि वो हम आगे हमारी जो सीरीज़ है उनमें पढ़ेंगे अच्छे से, है ना। तो सिंगरौली जो जिला है वो यूपी और छत्तीसगढ़ दोनों के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो ये जो मैंने फैक्ट्स बताए ये बहुत ज़्यादा point, exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इनको बहुत अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, उसके पहले आप नोट कर लीजिए। तो दोस्तों अब हमने ये देख लिया है कि दो राज्यों के साथ कौन-कौन से ज़िले अपनी बॉर्डर को शेयर करते हैं, ठीक है। अब हम एक और फैक्ट के बारे में जानेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए समझते हैं कौन सा। जैसे यूपी के साथ ये तेरह डिस्ट्रिक्ट अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, तो अब हम ये देखेंगे कि इन तेरह डिस्ट्रिक्ट में से भी सबसे ज़्यादा कौन सा डिस्ट्रिक्ट यूपी के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। सिमिलरली छत्तीसगढ़ के साथ देखेंगे कि इन सात में से कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो छत्तीसगढ़ के साथ सबसे ज़्यादा अपनी बॉर्डर शेयर करता है। इन नौ में से ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो महाराष्ट्र के साथ अपनी सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है। सिमिलरली गुजरात के साथ, सिमिलरली राजस्थान के साथ। तो आइए देखते हैं यूपी के साथ जो इन तेरह डिस्ट्रिक्ट में से सबसे ज़्यादा अपनी बॉर्डर शेयर करता है वो है टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट, है ना। I hope आपको समझ में आया होगा। इसी तरीके से राजस्थान के साथ इन दस डिस्ट्रिक्ट में से सबसे ज़्यादा जो अपनी बॉर्डर शेयर करता है राजस्थान के साथ वो है नीमच। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? नीमच डिस्ट्रिक्ट, ठीक है।
गुजरात के साथ, गुजरात के साथ सिर्फ और सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, है ना। तो इन दोनों डिस्ट्रिक्ट में से अलीराजपुर जो डिस्ट्रिक्ट है वो अपनी सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है गुजरात के साथ, ठीक है। महाराष्ट्र के साथ इन नौ डिस्ट्रिक्ट में से बैतूल एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो अपनी सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है महाराष्ट्र के साथ। इसी तरीके से इन सात डिस्ट्रिक्ट में से छत्तीसगढ़ के साथ अनूपपुर एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो अपनी बॉर्डर सबसे ज़्यादा शेयर करता है छत्तीसगढ़ के साथ। I hope friends आपको ये वाले जो फैक्ट्स हैं ये अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, है ना। अब एक और फैक्ट है कि ये जो हमने नीमच पढ़ा है, ये अगर कोई हम एक ऐसा राज्य, ऐसा राज्य देखें पूरे, सॉरी, ऐसा जिला देखें पूरे एमपी में जो किसी राज्य के साथ सबसे ज़्यादा अपनी बॉर्डर शेयर करता है तो वो कौन सा होगा? नीमच। मतलब पूरे जिलों में से नीमच एक ऐसा जिला है जो किसी राज्य के साथ अपनी सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है, है ना। और किसके साथ करता है? राजस्थान के साथ। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, है ना। तो एक बार आप इसको नोट कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम हमारे एमपी के बारे में एक और बहुत ही सुंदर फैक्ट के बारे में जानेंगे, है ना। तो ये जो हमारा एमपी है, क्या है? एमपी है, ये इसके बीचों बीच से एक लैटिट्यूड गुजरती है। कौन सी? Tropic of Cancer. I hope आपने ज्योग्राफी में लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के बारे में पढ़ रखा होगा, है ना, इसलिए हम उसको यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। तो एमपी के बीचों बीच से कर्क रेखा, या तो उसको हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, गुजरती है, है ना। और ये जो कर्क रेखा है ये एमपी के चौदह डिस्ट्रिक्ट से, फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट से क्रॉस करती है, फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस करती है, उनके थ्रू निकलती है, है ना। तो पेपर में इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं कि बताइए फॉलोइंग में से कौन सा डिस्ट्रिक्ट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे नहीं आता है, या कौन से डिस्ट्रिक्ट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर नहीं निकलती है, है ना, या तो कौन से डिस्ट्रिक्ट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है। तो तीन ऐसे दे देगा जिनसे नहीं निकलती, एक ऐसा दे देगा जिससे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है, है ना, या तो इसके वाइस वर्सा करके दे देगा, है ना। तो हम देखेंगे कि फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं। तो आइए वेस्ट से ईस्ट की डायरेक्शन में हम देखेंगे कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्रॉस करती जाती है या उनको थ्रू पास करती है। तो पहला है रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा। मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ एमपी का जो डिस्ट्रिक्ट वाइज मैप है उसको साथ लेकर बैठे, है ना। आगर मालवा के बाद राजगढ़, सीहोर, भोपाल, फिर विदिशा, रायसेन, दमोह, सागर, जबलपुर, कटनी, फिर उमरिया और फिर शहडोल। तो ये हमारे चौदह डिस्ट्रिक्ट हैं जिनके थ्रू जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो पास करती है, है ना, इनके ऊपर से क्रॉस करते जाती है। और ये रतलाम से लेके शहडोल तक हमने कौन सी डायरेक्शन में देखे, वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन की तरफ। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। और दोस्तों हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए हमारे उसको सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें, और ऐसे ही हम और वीडियोस लाते रहेंगे।